अब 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 कि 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 अब नाशनल हाइवे थी जी रो टू पे है अब अब कवार पुचा साइट देखने जा रहे थे यह डिस्टंस लुंगली से करीब 92 किलोमेटर है गुगल के हिसाब से वह रास्ता 3 घंटे का है लेकिन हम लोग साड़े बारा से लुंगली से निकले है अब भी 50 किलोमेटर डिस्टंस बचा है अच्छा दूसरी बात यह है कि आप वीडियो में देख सकते हूं कि दुनिया भर के पहाड है अजू बजू में जंगल इलाका है पहाड से निकला हुआ पानी रोड के थू नीचे बहते रहता है जिसके कारण काफी सारा मढ़ चिकल जमा हो गया है प्रॉप्लेम हम यह बता रहे आपको कि यहां पे गाडिया फज जाती है जैसे आज हम लोग देख रहे है एक सुमो फज गी है एक ट्रक अल्रेडी बंद पड़ा है लेफ सेंट रेड में सुमो उसको क्रॉस करके जाने की सोच रहे थी लेकिन वहां पे चिकल में फस गई है तो आप समझ सकते हैं कि ऐसे स्थित्य में हम लोग क्या करें अगर ऐसा है चलता रहा तो हम लोग यह सर्वे नहीं कर पाएंगे इसका दूसरा कारण यह है कि दिमागिरी में कोई स्टे या सर्केट हाउस नहीं है और ऐसे कोई बेसिक ग्रास रूट लेवल पे कोई सुईदा नहीं है जिसके करण एटलिस हम लोग सोने का तो अरेंज कर सकते हैं लेकिन गैजट चार्ज करने के लिए हमें काफी दिक्कत आएगी तो यह हमारा अब तक का पचास किलोमेटर पहले का दिमागिरी का स्टेटस मैं आपको बता रहा हूँ अगर ट्राफिक क्लियर होता है तो शायद रात होने से पर हम लोग वहाँ पे खाली पहुचेंगे फिर वहाँ पे डिसकस करेंगे और वही रूट से हम लोग रात को ग्यारा बज़े तक वापस आना है तो यह करंट सिती मैं आपको बता रहा हूँ ऐसी आप देख सकते हैं वीडियो में अभी लोग प्रयास कर रहे हैं गाड़ी निकालने का लेकिन करने पा रहे हैं पीछे भी आप देख सकते हो काफी सारा मढ है दुनिया भर का जंगल है यहाँ पे अभी बजा है अराउंड 3.30 यहाँ पे देड़ घंडे बाद अंधेरा हो जाएगा तो यह काफी डिफिकर्स्टी है हमारे लिए सरवाई काने के लिए अभी के लिए मैं यह वीडियो क्लोस करता हूँ I hope so हम लोग यहाँ से जल्दी निकल पाएंगे yeah thank you thank you very much